नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज हम CAMS के बारे में चर्चा करने वाले हैं। 4000 के लेवल से stock हमें 2500 तक आता हुआ नजर आता है, भारी गिरावट देखने को मिली है और आज हमें 6% की तेज़ी दिखाई पड़ती है। तो क्या stock में बॉटम बन चुका है? क्या यहाँ से हमें तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई नजर आ सकती है? एज ए retail investor हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर्स पर नज़र डाल देते हैं। नेट सेल्स हमें 28% ऊपर जाता हुआ नजर आता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। नेट प्रॉफिट 37% ऊपर है, एबिटा 33% ऊपर है। तो क्लियरली रिजल्ट्स अच्छे नजर आते हैं। अच्छी बात यह है कि नेट सेल्स जितना ऊपर गया है उससे ज़्यादा नेट प्रॉफिट ऊपर गया है, तो मार्जिन्स भी कंपनी के बढ़ते हुए नजर आए हैं। फंडामेंटल्स के बारे में बात करें, प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में चर्चा करते हैं। डेटा प्रोसेसिंग से 82.9% का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है, customer care services 6.5%, recoverable 4.8%, miscellaneous services से 5.1% का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है। सेगमेंट ब्रेकअप के बारे में बात करें तो आरटीए सर्विसेज से 92% और सॉफ्टवेयर से 8% का कंट्रीब्यूशन है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप तो टोटली रेवेन्यू इंडिया से ही आता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें तो आर ओ ई 39% है, आर ओ सी 43% है, नेट प्रॉफिट मार्जिन 29% है, जो कि आपको अपने एवरेजेस से ऊपर जाते हुए नजर आते हैं। तो क्लियरली सिचुएशन यहाँ पर बहुत अच्छी है और कर्जा भी नहीं है कंपनी पे, तो यहाँ पर फंडामेंटल रेशियोज तो फैंटास्टिक है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे रेवेन्यू आपको कंटिन्यूअसली बढ़ता हुआ नजर आया, प्रॉफिट में भी हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। यहाँ पर प्रॉफिट थोड़ा नीचे गया था लेकिन वापस हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। लेकिन ये जो ग्रोथ है डिसेंट ग्रोथ कह सकते हैं। कंपनी का साइज इतना बड़ा नहीं है कि इतनी स्लो ग्रोथ देखने को मिले, स्लो ग्रोथ यहाँ पर दिखाई पड़ती है भले ही कंपनी का साइज छोटा है। तो ये मेरे हिसाब से थोड़ी बहुत यहाँ पर नेगेटिव सिचुएशन हो जाती है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 23.75%, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड 6%, अदर DII 7%, FII 30%, retail category 32%, उसमें भी जो प्योर रिटेल है वो कंटिन्यूअसली बढ़ते जा रहे हैं, फिलहाल 15% के आसपास हो चुके हैं। तो ये सिचुएशन मेरे हिसाब से खराब नजर आती है। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 6 एनालिस्ट ने stock को कवर किया है, जिसमें से 83% का मानना है कि stock में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 52% का अपसाइड है, मीडियन है 36% का अपसाइड और लोअर साइड पे 10% की गिरावट बताई जा रही है। 11,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 2494 का लास्ट रेट प्राइस है, 42 का पी रेशियो है। वैल्यूएशन आपको फिलहाल थोड़ा सा नॉर्मल होता हुआ नजर आता है। जब ये stock 4000 के ऊपर चला गया था तो एबनॉर्मल वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा था, ओवर वैल्यूड हो चुका था। तो फिलहाल stock में जो गिरावट देखने को मिली है इससे वैल्यूएशन थोड़ा बहुत अच्छा होता हुआ नजर आता है।
stock के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि अक्टूबर में इसकी लिस्टिंग हुई थी। यहाँ पर आप देख पाएंगे stock थोड़ा नीचे गया, थोड़ा कॉन्सोलिडेट किया, फिर तेज़ी देखने को मिली, ब्रेकआउट हुआ, फिर ऊपर गया। यहाँ पर एक रेंज में इसने ट्रेड किया, फिर शानदार ब्रेकआउट हुआ, फिर इसने पीछे मुड़कर नहीं देखा, कंटिन्यूसली stock में तेज़ी आई, stock यहाँ पहुंचा, थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ, फिर से stock हमें तेज़ी होती हुई नजर आई, 4000 तक पहुंच गया, उसके ऊपर जाता हुआ नजर आया, लेकिन फिर गिरावट देखने को मिली। ये एक सपोर्ट था, यहाँ पर इसने बेस बनाया, सपोर्ट लेने की कोशिश की, लेकिन तेज़ी नहीं यहाँ पर आई थी। यहाँ पर ऊपर के लेवल पर यह सस्टेन नहीं हो पा रहा था, गिरावट देखने को मिली। गिरावट को ट्रिगर किसने किया था? इनके प्रमोटर्स ने यहाँ पर माल बेचा था, बड़ी डील की थी, जिससे सेलिंग प्रेशर बढ़ गया। तो यहाँ पर हमें गैप डाउन भी होता हुआ नजर आया, तो यहाँ पर जो सपोर्ट था वो टूट गया गैप डाउन के साथ। फिर यहाँ पर stock थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वापस यहाँ पर ये सपोर्ट हमें टूटता हुआ नजर आया और stock फिलहाल नीचे आता हुआ नजर आता है। मूविंग एवरेजेस के बारे में बात करें तो फिलहाल ये stock अपने सारे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है। 20 डेज़ के और 50 डेज़ के मूविंग एवरेज ने तो क्रॉस वर्क भी कर दिया है, तो यहाँ पर सिचुएशन आपको ख़राब होती हुई नजर आती है। वीकनेस है, वीकनेस लंबे समय से है। डेली आरएसआई 45 है, थोड़ी बहुत तेज़ी यहाँ पर हमें दिखाई पड़ती है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो ज़्यादा पुराना stock नहीं है, लेकिन वीकली चार्ट पे हमें मोमेंटम अब भी स्ट्रॉन्ग नजर आता है। 63.97 का वीकली आरएसआई है, 60 के ऊपर है, तो ओवरऑल वीकली चार्ट के हिसाब से तो ये ज़्यादा वीक नहीं है। यहाँ पर थोड़ा बहुत स्लाइट करेक्शन ही देखने को मिल रहा है, मोमेंटम अब भी स्ट्रांग दिखाई पड़ता है। लास्ट वीडियो में हमने एक लाइन के बारे में डिस्कस किया था, ट्रेंड लाइन आपके सामने है, सपोर्ट लिया ऊपर गया, सपोर्ट लिया ऊपर गया, फिर से यहाँ पर सपोर्ट लिया ऊपर गया। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि अगर यहाँ पर ये सपोर्ट लेता है वापस ऊपर जाता है, यानी कि इसी लाइन पे दूसरी बार सपोर्ट लेता है, डबल बॉटम बनाने की कोशिश करता है, तो वहाँ पर हम खरीद सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कोई ज़्यादा क्लैरिटी देखने को नहीं मिली और बाद में हुआ क्या, तीन हज़ार के लेवल से वापस ये नीचे आता हुआ नजर आया। तो हमने डिस्कस किया था भाई अभी stock वीक हो चुका है, अभी तीसरी बार ये सपोर्ट आ रहा है, तो ये सपोर्ट अभी वीक हो चुका है, यहाँ से टूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, तो यहाँ पर फिलहाल के लिए अवॉइड करना चाहिए। ऊपर जाता है तो ही हम खरीदने के बारे में सोचेंगे, ऐसा हमने डिस्कस किया था। उसके बाद हमने और तीन लाइंस के बारे में बात किया था, ये तीन लेवल्स आपके सामने हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आपको टॉप राइट कॉर्नर पे उसकी लिंक मिल जाएगी, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो उस वीडियो में हमने तीन लेवल्स के बारे में बात की थी जब ये stock चल रहा था इस इस लेवल के आसपास। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि अभी भाई तीन हज़ार का लेवल अभी रेजिस्टेंस हो चुका है और 2600 का लेवल हमें as a short term support नजर आता है। तो जब तक ये stock इसी रेंज के अंदर है हम कुछ नहीं करने वाले। अगर ये 3000 के ऊपर जाता हुआ नजर आता है तो हम खरीदारी के बारे में सोचेंगे, हम बुलिश हो सकते हैं। लेकिन अगर ये लेवल टूट जाता है और 2600 के नीचे आता हुआ नजर आता है तो यहाँ पर हमें वेट करना पड़ेगा और नेक्स्ट जो सपोर्ट नजर आता है वो सीधा 2000 का लेवल है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट तो वही नजर आता है क्योंकि यहीं पर थोड़ा बहुत ट्रेड किया था, उसके बाद तेजी आई थी।
उसके बाद तो ये सीधा रॉकेट हो गया, कहीं पर भी ज़्यादा टाइम इसने स्पेंड नहीं किया था। तो फिलहाल सिचुएशन क्या नज़र आती है, फिलहाल स्टॉक ने ऑलरेडी ब्रेकडाउन तो कर दिया है, यहाँ पर एक बार रिटेस्ट हुआ, नीचे आया, फिर से हमें ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो रेंज अब भी वही है, लेवल्स अब भी सेम है, ये आप नोट डाउन कर लीजिए। पहला लेवल हो गया ये 2600 का लेवल, दूसरा हो गया 3000 का, और नीचे के साइड पे 2000 का लेवल। तो फिलहाल हमारी रणनीति ये रहेगी कि जब तक ये स्टॉक 2600 के ऊपर नहीं जाता है तब तक हम यहाँ पर बुलिश नहीं हो सकते। 2600 का लेवल जो कि पहले एज अ सपोर्ट देखने को मिला था, अब वही रेजिस्टेंस हो चुका है। तो यहाँ से वापस गिरावट के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पर जब तक ये लेवल टूट नहीं जाता, इसके ऊपर ये सस्टेन नहीं करता, तब तक हम यहाँ पर खरीदारी नहीं कर सकते, तब तक हम वेट करेंगे। और नीचे के सपोर्ट के बारे में बात करें तो 2000 अगर आता है तो यहाँ पर एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ हम काम करने के बारे में सोच सकते हैं। तो फिलहाल वेट एंड वॉच है। और यहाँ पर कई लोग मुझे पूछ रहे थे कि आज अभी 6% की तेज़ी आई है तो क्या यहाँ पर हमें बॉटम बनता हुआ नजर आता है? तो मेरे हिसाब से अभी वो नहीं सोचना चाहिए बॉटम बनने के लिए, ये काफ़ी ज़्यादा जल्दी हो जाएगा। इतना जल्दी हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि इतनी तेज़ी तो हमें पहले भी देखने को मिली है। मैं आपको दिखाता हूँ 20 डेज़ का जो ये मूविंग एवरेज है, पहले भी तेज़ी आई थी, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेने के बाद गिरावट हुई थी, तो यहाँ से वापस भी नीचे जा सकता है। तो ये बॉटम फिलहाल के लिए नहीं है, बॉटम के लिए एटलीस्ट हमें यहाँ से ऊपर जाकर वापस यहाँ पर नीचे आया कुछ ऐसा देखने को मिलता है तो हम यहाँ पर मान सकते हैं कि बॉटम बनाने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। लेकिन फिलहाल के लिए तो वो जो हमने स्ट्रैटेजी डिस्कस किए, तीन लेवल्स हमने डिस्कस किए हैं, उसी हिसाब से हमें चलना चाहिए। कंपनी के पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो क्वार्टर थ्री के नंबर्स हमें अच्छे नजर आते हैं, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, ग्रोथ भी डिसेंट है, बहुत अच्छी ग्रोथ तो यहाँ पर नजर नहीं आती है। हज़ार करोड़ का भी इनका रेवेन्यू नहीं है, उस हिसाब से ग्रोथ आपको आपको स्लो नजर आती है। Most of the analyst bullish चल रहे हैं, एफआई ने अपना स्टेक यहाँ पर इंक्रीज किया है, ये कुछ पॉजिटिव है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें, टेक्निकल्स वीक चल रहे हैं, डीआईआई का स्टेक है वो भी आपको कम होता हुआ नजर आता है और रिटेलर्स का स्टेक यहाँ पर बढ़ चुका है, तो ये कुछ नेगेटिव्स हैं। और वैल्यूएशन भी मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत नेगेटिव की साइड ही आता है, जिस प्रकार की ग्रोथ है उस हिसाब से वैल्यूएशन अब भी थोड़े से हमें ऊपर के लेवल पर ही नजर आते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए वीक है अवॉइड करना चाहिए, मिड टर्म के लिए वीक है अवॉइड करना चाहिए। जब तक ये शॉर्ट टर्म मिड टर्म हमें तब तक एंटर नहीं करना जब तक ये 2600 के ऊपर नहीं जाता या फिर 2000 के पास नहीं आता। और लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी मेरे हिसाब से तो 2000 का वेट करना मैं ज़्यादा पसंद करूँगा क्योंकि टेक्निकल चार्ट्स बहुत ही ज़्यादा क्लियर हैं, ऐसा नहीं है थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन चल रहा है चार्ट्स पे, ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहा है, लेवल्स एकदम क्लियर नजर आते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर 2000 का वेट करना ज़्यादा पसंद करूंगा और वैल्यूएशन वाइज भी हमें वही फिलहाल सजेस्ट होता हुआ नजर आता है।
लास्ट वीडियो में तो हमने स्टॉप लॉस के बारे में भी डिस्कस किया था, लेकिन फिलहाल तो स्टॉप लॉस ऑलरेडी हिट होकर स्टॉक नीचे भी आ चुका है, तो अभी तो हम फिलहाल खरीदारी के बारे में बात नहीं कर रहे, इसलिए हम अभी फिलहाल के लिए तो स्टॉप लॉस के बारे में नहीं सोचेंगे। लॉन्ग टर्म के लिए देखिए कंपनी अच्छी है, अगर आपने होल्ड करके रखा है, खरीद के रखा है तो कोई ऐसे टेंशन वाली बात नहीं है। कंपनी अच्छी है, ग्रोथ आपको स्लोली स्लोली अच्छी देखने को मिल सकती है और ये जो बिजनेस है अच्छा बिजनेस है, आपको फ्यूचरिस्टिक बिजनेस दिखाई पड़ता है, तो ऐसे टेंशन वाली बात मुझे फिलहाल के लिए तो नजर नहीं आती है। वैल्यूएशन थोड़ा है, उसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए खरीदारी करने के लिए बेटर वैल्यूएशन अगर मिलते हैं, बेटर वैल्यूएशन पे स्टॉक मिलता है, हम थोड़ा एग्रेसिव होकर यहाँ पर खरीद सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.